पहले सिंधिया और अब पाइलिट के बाद कॉंग्रिस में एक बार फिर सोनिया गांधी के टेंप्ररी विवस्था के खिलाफ सुख बुगाहर तेज हो गई है संदीब दीक्षित का कहना है कि पार्टी में असमंजस की स्थिती पैदा हो गई है अगर इस समय पार्टी को पूरण कालिक अध्यक्ष नहीं मिलता है तो बहुत देर हो जाएगी उन्होंने कहा कि CWC को प्राथमिक्ता के आधार पर पहले ही पार्टी के नितरत्व के मसले का समाधान कर लेना चाहिए था संदीब दीक्षित ने कहा कि कॉंगरेस में असमंजस की भावणा है और ये महसूस किया जा रहा है कि पार्टी को आगे ले जाने के लिए उन्हें अंतरिम अध्यक्ष के साथ ही अपना काम करना होगा संदीब दीक्षित ने कहा कि वो किसी व्यक्ति विशेश से बंधे हुए नहीं है उनके लिए ये माइने नहीं रखता कि पार्टी का अध्यक्ष कौन हो उसका चुनाव कैसे हो राहुल गांधी हो या कोई और किसी का भी चैयन मनुनैन के जरिये पार्टी अध्यक्ष न्युक्त किया जा सकता है सबसे महतुपूर्ण बात ये है कि इस समय पार्टी को एक पुरन कालिक अध्यक्ष की सخت जरूरत है दीक्षित का ये बयान इस लिहाज सेहम है क्योंकि कांग्रिस के अंतरिम अध्यक्ष के रूप में सूनिया गांधी का कार्यकाल अगले महीने के शुरू में ही खत्म हो रहा है और पार्टी अगले अध्यक्ष के चैयन को लेकर अभी भी जूज रही है उन्होंने कहा कि सुनिया गांधी अध्यक्ष के तोर पर बहुत ही योग्य और सराहनी ये काम कर रही है पहले उन्होंने इसलिए पज़ छोड़ा था कि क्योंकि वो चाहती थी कि राहुल गांधी आगे बढ़ें और अध्यक्षपद को संभालें और वे पीछे बैठकर काम करें देख्षित ने कहा कि अभी अंतरिम व्यवस्था है अगर आप अंतरिम अध्यक्ष हैं तो कॉंग्रेस के लिए आप बीर्ग कालिक फैसले नहीं ले पाएंगे इसलिए पूर्ण कालिक अध्यक्ष के लिए ये सही समय है चाहे जो भी हो उन्होंने कहा हमें पूर्ण कालिक अध्यक्ष चाहिए चाहे वो मिस्टर A हो या मिस्टर B या मिस्टर गांधी हो ये कोई मुद्दा नहीं है पार्टी का निर्मान विचारधारा और सामोहिक नित्रत्व से होता है। दीक्षित ने कहा कि मिस्टर गांधी ने स्पष्ट तौर पर कह दिया था कि वे दोबारा पार्टी अध्यक्ष नहीं बनने वाले। फिर पार्टी के वरिष्ठ नेता कहां चक्कर लगाते रहे। दिक्षित ने कहा कि सिंधिया के चुनाव हारने के बावजूद पार्टी ने उन्हें प्रदेश अध्यक्ष बनाने और राज्यसभाब भेजने का प्रस्ताव किया था। लेकिन उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। जन्नेता का दावा करने वाले नेता को लोगों के फ कॉंग्रेस के बीच से ही नेताओं के अलग-अलग बयान सामने आ रहे हैं। अभी हाल ही में मार्बरेट आलवा ने ये कहा था कि राहूल गांधी को युवाओं की टीम बनाने का मौका दिया जाना चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि कॉंग्रेस कारिय समिती में 4-5 लोग और कहा था कि हम कब जाएंगे क्या हम तब जाएंगे जब हमारे सभी घोड़े अस्तवल से निकल चुके होंगे।